कि आपकोशन है आप बॉल इस थ्रोन अप वित स्पीड ऑफ 15 मीटर्स पर सेकेंड हाउ हाउ हाई विलिट गो बिफोर इद बिगेंस तो फॉल जी इग टॉलल्ड फ्रेंट पर सेकेंड स्क्वेर ना तो बाली जील आप थेख स्नी क्या पुला है बॉलीज अधी जीएग प्रिव फर्वर्स विल्ड गो प्रॉल आप से अन्यूं यह तो फॉलीज प्रॉल्ड गोलीज बॉल इस एड थे विल्युग न्यूं टॉल्ट ना तो देखो इसने क्या दिया है? स्पीड, इनिशल स्पीड is 15 मीटर्स पर सेकेंड यू यू इस एक्वाल तो 15 मीटर्स पर सेकेंड वेन इच रिचेस्टो मैक्सिमम हाइड वी इस जीरो है ना? वहाँ पर वह रुख जाती है तो V is equal to 0 मीटर्स पर सेकेंड ना? और देखो इसने क्या दिया है? anything more? G तो G is equal to we can say it's 9.8 मीटर्स पर सेकेंड स्कॉर्ड ना? तो अब देखो इसने क्या निकालने के लिए बोला है? A ball is thrown up with a speed of this. How high? that means we have to find out the H. this one. H is equal to what? now we will write the equations. जो हमको पता है तो क्या है? फर्स्ट एक्वेशन इस V is equal to U plus GT तो from this we can find out the time. तो time हमको ने चिए है. second equation. H is equal to UT plus half GT square and third equation is your V square is equal to U square plus 2GH now by the third equation we can find out the I. we know the G, we know the U, we know the V तो यह देखो आपको क्या हो जाएगा? V is 0 is equal to U is 15 square plus 2 into G is 9.8 and H and we are throwing against the gravity that means our G is minimum means minus sign so here it will come minus ठीक है? तो bring this to this side तो देखो क्या आ रहा है आपका? तो इन्टो 9.8 H is equal to 15 into 15 तो H is what? 15 into 15 by 2 into 9.8 ना point को हटा दो and 0 will come up है ना? एक point के बाद दीवाट दीवाट 0 will come up ना तो अब देखो यह किसे कट रहा है? तो we can go for किसी से नहीं कट रहा है तो यह आपका देखो उपर कितना आ गया? 15 into 15 is 225 2, 2, 5 and 1, 0 by नाउ इसको multiply करो 2, 8s are 16 1 carry 2, 9s are 18 1 is 19 अब इसको divide करो तो देखो क्या आ रहा है आपका? 2, 2, 5, 0 divided by 196 तो 1 times is 196 तो यहाँ पर आपका आगया 9, 1 2, 2, 9, 0 तो देट मेंस अगें 1 times is 196 तो यह आपका हो गया 4 यह हो गया 9 तो 94 तो we will put point here it will count to 0 तो approximately 4 times तो 4, 6s are 24 2 carry 36, 38, 3 carry and 7 तो आपका आगया 6 and year it is 5 and 1 तो 156 तो 11.4 और 1 point और लेना तो आप ले सकते हैं तो we will put 0 here तो year it will come as 7 times तो आपका क्या हो गया देखो h is equal to 11.47 meters is your height तो आपको इसको इस तरह से करना है